फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे anthracene के बारे में। जो टॉपिक है वो organic chemistry two unit number four मतलब ये पॉलीन्यूक्लियर हाइड्रोकार्बन में आता है, ठीक है। तो लास्ट वीडियो में हमने नेप्थलीन और फिनेंथ्रीन के बारे में देखा था। आज हम anthracene के बारे में बात करेंगे। तो anthracene एक ऐसा मॉलिक्यूल है जिसमें एरोमेटिक फ्यूज रिंग सिस्टम रहती है और ऑर्थो पोजीशन पे बेंजीन रिंग फ्यूज होती है, जिसे हम बोलेंगे anthracene. तीन रिंग होती है, ठीक है, बेंजीन की। ये कोयल तार का कंपोनेंट रहता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ऑर्थो पोजीशन पे थ्री बेंजीन रिंग फ्यूज्ड है, जिसे हम anthracene बोलेंगे। आप दो तरीके से उसे ड्रॉ कर सकते हो, उसका कॉमन structure है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे उसके ऑर्बिटल structure ऑफ anthracene के बारे में। तो यहाँ पे हमने जो anthracene का structure रखा है, ठीक है, वो हमने ओपन करके यहाँ पे लिखा है। तो हाइड्रोजन उसको ओपन करके यहाँ पे दिखा रहे हैं। तो कार्बन कार्बन के बीच में जो लिंक होगा, लिंकेज होगा, ठीक है, वो sp2 sp2 bond से होगा। और जो अनहाइब्रिडाइज जो पी ऑर्बिटल होगी, ठीक है, वो ओवरलैप के करके क्या बनाएगी, पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएगी, जो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये हमारी पाई मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, ठीक है। और यहाँ पे anthracene में 14 पाई इलेक्ट्रॉन्स हो, होते हैं और anthracene जो होता है वो हकल रूल फॉलो करता है, ऑब्वियस है कि वो एरोमेटिक ही है होगा, ठीक है। कार्बन कार्बन बीच में जो बॉन्ड लेंथ, बॉन्ड लेंथ होगी वो डिफरेंट होगी, ठीक है। और anthracene जो है एक प्रकार का प्लेनर मॉलिक्यूल होता है। उसके बाद हम बात करेंगे उसके रेजोनेंस structure के बारे में। तो anthracene का रेजोनेंस structure के बारे में बात करें तो डीलोकलाइजेशन जो होता है इलेक्ट्रॉन का, ठीक है, वही anthracene रिंग, रिंग सिस्टम को स्टेबलाइज करता है और उसे एरोमेटिक बनाता है। According to resonance theory anthracene के पास फोर हाइब्रिड कॉनिकल फॉर्म होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि उसका यहाँ पे क्या हो रहा है anthracene का, तो ये रेजोनेंस हो रहा है, आप देख रहे हो पहली रिंग, ठीक है, उस रिंग में पहली रिंग में डीलोकलाइजेशन होता है तो हमारे सेकंड रिंग बनती है। सी सेकंड रिंग में आप देख सकते हो इस तरीके से बॉन्ड यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ इस तरीके से डीलोकलाइजेशन करता है, तो हमारी थ्री, थर्ड नंबर रिंग बन, थर्ड नंबर की रिंग बनती है। थर्ड रिंग में आप थर्ड थर्ड वाला structure बनता है, उसमें थर्ड नंबर की जो रिंग है उसमें डी लोकलाइजेशन होता है, तो हमारा ये फाइनल वाला structure बनता है, ठीक है। तो फर्स्ट और लास्ट में जो बॉन्ड structure सेम है, लेकिन उसमें जो बॉन्ड का लोकलाइजेशन है, ठीक है, वो चेंज हो जाता है, जिसे हम रेजोनेंस बोलते हैं, मतलब कि डीलोकलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और यही है जो anthracene को स्टेबल बनाता है, ठीक है, और एरोमेटिक भी बनाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो उसका रेजोनेंस का हाइब्रिड structure है, ठीक है। तो हमने ऑर्बिटल देखा और रेजोनेंस structure देखे। अब हम बात करते हैं anthracene के Synthesis के बारे में। तो पहला जो Synthesis है वो है हावर्थ Synthesis, ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट Synthesis है। बेंजीन जब रिएक्ट करता है थैलिक एनहाइड्राइड के साथ AlCl3 के प्रेजेंस में, तो यहाँ पे ऑर्थोबेंजाइल बेंजोइक एसिड बनाता है। उसके बाद उसका जब रिएक्शन हम करवाते हैं H2SO4 के साथ, तो नाइन टेन एंथ्राक्विनोन बनाता है। और उसका जब रिएक्शन हम जिंक के साथ करवाते हैं तो anthracene का फॉर्मेशन होता है। आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे आप देखो तो बेंजीन और थैलिक एनहाइड्राइड के बीच में जब रिएक्शन हो रहा है AlCl3 के प्रेजेंस में, तो ऑर्थोबेंजोइल बेंजोइक एसिड बनता है। उसके बाद उसका H2SO4 की प्रेजेंस में रिएक्शन होता है तो H2 रिमूव होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा क्या बन रहा है यहाँ पे नाइन टेन एंथ्राक्विनोन, और उसके बाद जब जेडन डस्ट के साथ रिएक्शन होता है तो anthracene बनता है। हावर्थ Synthesis है, ठीक है, anthracene का। उसके बाद अब हम सेकंड रिएक्शन के बारे में बात करते हैं, ठीक है।
सेकंड रिएक्शन हमारा जो है वो है फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन, जिसमें बेंजोइल क्लोराइड रिएक्ट करता है दूसरे बेंजोइल क्लोराइड मॉलिक्यूल के साथ। तो यहाँ पे नाइन टेन डाईहाइड्रो Anthracene बनता है, उसके बाद उसका रिएक्शन होता है तो यहाँ पे दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल रिमूव होते हैं और Anthracene का फॉर्मेशन होता है। और रिएक्शन आप यहाँ पे देख सकते हो कि आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे बेंजोइल क्लोराइड के दो मॉलिक्यूल के बीच में A L C L three के प्रेजेंस में रिएक्शन होता है। तो यहाँ पे नाइन टेन डाईहाइड्रो Anthracene बनता है और उसका में से दो हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल जब चले जाते हैं तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे Anthracene बनता है, ठीक है। तो इस तरीके से फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन होता है तो भी Anthracene का फॉर्मेशन होता है। उसके बाद है एल्बे रिएक्शन। एल्बे रिएक्शन में क्या होता है कि ऑर्थोमिथाइल बेंजोफिनॉन जब रिएक्ट उसको हीट करते हैं तो Anthracene का फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा है ऑर्थो मिथाइल बेंजोफिनॉन, उसे हीट करेंगे तो हमारा ये Anthracene बनेगा। उसके बाद है हमारा डाई अल्डर रिएक्शन। तो उसमें क्या होगा कि जो रिएक्शन होगा वो one four naphthaquinone and one three butadiene के बीच में होगा, तो डाई अल्डर प्रोडक्ट फॉर्म होगी। उसका फर्दर रिएक्शन हम acetic acetic acid and C R O three के साथ करेंगे तो नाइन टेन एंथ्राक्विनॉन बनेगा और उसके बाद उसका रिएक्शन जेडन के साथ करेंगे तो Anthracene बनेगा। और रिएक्शन आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा one four naphthaquinone plus one three butadiene जब रिएक्शन कर रहे हैं एल सी एल थ्री की प्रेजेंस में, तो यहाँ पे दो एच सी एल के मॉलिक्यूल रिमूव होंगे और हमारा ए बनेगा डाई अल्डर प्रोडक्ट। और उसका जब फर्दर रिएक्शन होगा सी आर ओ थ्री और C A three C double O मतलब कि एसिटिक एसिड के साथ, तब जाके हमारा ये वाला इंटरमीडिएट बनेगा और उसका जब रिएक्शन जेडन के साथ होगा तो हमारा फाइनली Anthracene बनता है। डन। अब हम आगे बात करें तो हमारे केमिकल रिएक्शन आएँगे Anthracene के। तो Anthracene के जो केमिकल रिएक्शन है उसमें पहले हम लेंगे electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction यहाँ पे नाइन एंड टेन पोजीशन पे होगा, ठीक है। तो नाइन एंड टेन पोजीशन पे जो भी इलेक्ट्रोफाइल आके अटैच होगा, जो भी प्रोडक्ट बनाएगा वो स्टेबल बनाएगा, इसलिए हमारा जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा वो नाइन एंड टेन पोजीशन पे होगा। पहला हमारा जो रिएक्शन है वो है हमारा हेलोजिनेशन। तो Anthracene जब हेलोजिनेशन करता है सी एस टू की प्रेजेंस में, तो नाइन अगर है क्लोरिनेशन कर रहा है तो नाइन क्लोरो Anthracene बनाएगा, ठीक है। अब हेलोजिनेशन में को, कोई भी ले सकते हैं, हमने यहाँ पे क्लोरिनेशन किया है। तो ये Anthracene है, उसका क्लोरिनेशन होता है तो नाइन पोजीशन पे सी एल मॉलिक्यूलर अटैच होता है तो नाइन क्लोरो Anthracene बनाता है। उसके बाद है नाइट्रेशन। तो नाइट्रेशन में जब Anthracene रिएक्शन करता है nitric acid and sulphuric acid के साथ तो नाइन नाइट्रो Anthracene बनाता है, ठीक है। एक ये जो सारे इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है वो आपको पहले से ही पता है, तो आपको इजी रहेगा। नाइन पोजीशन पे एनओ टू ग्रुप जुड़ गया है तो नाइन नाइट्रो Anthracene बनाएगा। उसके बाद हमारा आएगा फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन। तो Anthracene का जब फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन होता है, ठीक है, तो आपको पता ही है, उसमें हमारा एक लगेगा नाइट्रोबेंजीन और A L C L three C A three C O C L. तो यहाँ पे आप देख सकते हो नाइन पोजीशन पे हमारा एसिटाइल ग्रुप जुड़ गया है तो नाइन एसिटाइल Anthracene बनता है।
अब बात करें हम तो ऑक्सीडेशन के बारे में। तो ऑक्सीडेशन में हमारा क्या आएगा कि Anthracene का जब सोडियम क्रोमेट सल्फ्यूरिक एसिड के प्रेजेंस में उसका रिएक्शन होगा तो नाइन टेन एंथ्राक्विनॉन बनेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ये, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीडेशन होता है ना, तो ये रिंग में ये दोनों साइड पे double bond O group attach हो जाता है, ठीक है। उसके बाद रिडक्शन, रिडक्शन होता है तो डाईहाइड्रो एंथ्रासिनोन, Anthracene बनता है। आप देख लीजिए यहाँ पे एच अटैच लग जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से बन जाता है जब उसका रिएक्शन होता है। अब बात करें तो डाइमराइजेशन, तो डाइमराइजेशन जब Anthracene का होता है दो मॉलिक्यूल का, ठीक है, यूवी लाइट की प्रेजेंस में, तो आप देख सकते हो एक बहुत बड़ा कंपाउंड बनता है जिसे हम डाइएंथ्रासिन बोलेंगे। डाइमराइजेशन होता है, डाइएंथ्रासिन बनता है। डन। अब बात कर रहे हैं medicinal uses के बारे में। तो medicinal uses में आएगा कि पहला कि एलिजेरिन, एंथ्राक्विनोन एंड अदर जो ड्रग होती है उसके प्रोडक्शन में यूज़ किया जाता है। हमने एंथ्राक्विनोन का structure ड्रॉ किया है। इंसेक्टिसाइड जो क्रॉप्स होते हैं उसमें यूज़ किया जाता है और एज अ प्रिजर्वेटिव भी वुड में यूज़ किया जाता है Anthracene. उसके बाद है कि Anthracene जो होती है उसके पास anti fungal, anti inflammatory, antibacterial activity होती है, एंटी कैंसर ड्रग भी होती है वो, और यूज़ होता है as antioxidant, hepatoprotective and nephroprotective, ठीक है। तो ये मेडिसिनल यूज हो गई। अब हम बात करते हैं Anthracene के डेरिवेटिव के बारे में। तो Anthracene के जो डेरिवेटिव उसमें पहला है एंथ्राक्विनॉन, ठीक है। ये ड्रग बहुत बार आ गई है तो आपको याद रह जाएगा उसका structure. और ये जब Anthracene का हम ऑक्सीडेशन करते हैं तब बनता है, ठीक है। और ये उसके जो यूज़ है वो सेम Anthracene जैसे ही है। उसके बाद हमारा जो structure है, सॉरी सेकंड डेरिवेटिव है वो है एंथ्रॉन, जिसका structure आप अभी देख रहे हो। और थर्ड है हमारा एंथ्रानॉल, ये ओ एच ग्रुप लग जाएगा तो। और फोर्थ है हमारा अलिजेरिन, जो उसका structure भी आप यहाँ पे देख लो। तो सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं डेरिवेटिव, ठीक है। तो आपको सारे डेरिवेटिव ड्रॉ भी करने पड़ेंगे और उसके यूज भी शायद लिखने पड़े पूछे तो, अदरवाइज structure तो आपको यहाँ मिल ही जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा Anthracene का ये टॉपिक खत्म होता है। Thank you.